नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम अमेरिकन माइक्रोनिक कंपनी के pressure washer की अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग करने वाले हैं। अगर आप भी बार-बार गाड़ी या बाइक को सर्विस स्टेशन पर ले जाकर धुलवाते हैं तो ये जो प्रोडक्ट है आपका समय बचा सकता है और आपके पैसे भी बचा सकता है। इसकी मदद से आप अपने घर पे ही अपनी गाड़ी को धो सकते हैं, बाइक को धो सकते हैं या घर में किसी भी चीज़ को धोना चाहते हैं तो इसका उपयोग बड़े ही आराम से कर सकते हैं। मैं इसका उपयोग हमारी बाइक और सोलर पैनल को धोने के लिए करूंगा, क्योंकि सोलर पैनल के ऊपर काफ़ी मिट्टी या पक्षियों ने जो बीट की होती है वो इतनी आसानी से साफ़ नहीं होती है। इसीलिए मैं इसका उपयोग करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसकी मदद से बड़े ही आराम से सोलर पैनल को भी क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने इसका बॉक्स रखा हुआ है, ये कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा फ्रंट की तरफ से। और साइड में इसके ऊपर यहाँ पे आपको इसके कुछ की फीचर दिए जाते हैं, जैसे कि इसके अंदर हाई परफॉर्मेंस कॉपर की मोटर का उपयोग किया गया है और इसका मैक्स जो प्रेशर है वो 120 बार है, 1750 PSI है। और इसके अंदर 1500 वोल्ट की एक पावरफुल मोटर लगी हुई है जो कि प्रेशर से पानी को फेंकती है। और इसके अंदर हाई एफिशिएंसी स्प्रे गन दी गई है और एडजस्टेबल स्प्रे नोजल भी है जो कि मैं आगे आपको दिखाऊंगा। और इसके अंदर आपको मिलेगा वाटर इनलेट का क्विक कनेक्टर, जिसकी मदद से बड़े ही आराम से इसकी इनलेट की पाइप को बड़े ही आराम से आप कनेक्ट कर सकते हैं। हालांकि इसके अंदर जो भी एसेसरी दी गई है सभी को बड़े ही आराम से आप कनेक्ट कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको मिलेगी होज पाइप, जिसकी लेंथ होगी लगभग 20 फीट, यहाँ पे 6 मीटर लिखा हुआ है लेकिन लगभग 20 फुट के करीब आपको ये मिलेगी। और पावर केबल है वो लगभग 15 फीट की है। और इसी प्रकार के कई फीचर इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं बिना टाइम गंवाए। तो मैं यहाँ पे आपको सारा सामान निकाल कर आपको दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर वैसे तो आपको काफ़ी सामान देखने को मिलेगा। और ये फाइनली हमने सारा सामान जो है निकाल लिया है और यहाँ पे टेबल के ऊपर रख दिया है। तो आप देख सकते हैं कितना सामान इसके साथ में आपको मिलेगा। सारा का जो सारा सामान है बड़े ही आराम से आप सिर्फ 10 मिनट में ही इसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको सबसे पहले इसके यूज़र मैनुअल के अंदर आपको दिखा देता हूँ कि कितने अच्छे प्रकार से आपको इसके अंदर इसके सभी स्टेप दिए गए हैं और इसके पूरी जानकारी दी गई है कि कैसे आपको इसको कनेक्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसके सभी पार्ट के बारे में एक एक नाम और सारी डिटेल दी गई है कि कौन सा पार्ट कहाँ पे कनेक्ट करना है। और यहाँ पे आप देखिए जो इसके अंदर सभी स्टेप दिए गए हैं ऐसे ही आपको फॉलो करके इसको कनेक्ट करना है और बड़े ही आराम से कनेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे मैं आपको फटाफट कनेक्ट करके ही इसको दिखा देता हूँ और कुछ चीज़ें आपको लगा के भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इसका हैंडल देख लीजिए कैसे आपको कनेक्ट करना है। तो सिंपली ये हैंडल आपको यहाँ पे लगाना है, इसको स्क्रू के साथ में आपको कनेक्ट कर देना है, जैसा कि मैं आपको अभी लगा के दिखा देता हूँ।
तो ऐसे बड़े ही आराम से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। ये इसका इनलेट का फिल्टर है जिसके अंदर आपको जाली दी गई है ताकि कोई भी कचरा आपके पानी से इस मशीन के अंदर ना जाए। और इस फिल्टर को आपको इसके पीछे की तरफ यहाँ पे लगाना है और इसके साथ में जो कनेक्टर दिया गया है ऑरेंज कलर का, ये इसके अंदर आप प्लग करेंगे तो ये बड़े ही आराम से कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो इसके इनलेट की पाइप दी गई है ये आप देख सकते हैं, काफ़ी लंबी है। वैसे तो अगर आपको इससे ज़्यादा लंबी लगानी है तो आप ऐसी ही पाइप को इसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। और नीचे की तरफ आपको यहाँ पे इसके साथ में एक फ़िल्टर दिया गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो दो फिल्टर इसके अंदर है ताकि कोई भी कचरा पानी में से आकर इसके अंदर ना चला जाए, क्योंकि इससे आपकी मशीन ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पे जो सेफ्टी का काफ़ी ध्यान रखा गया है। और ये है इसकी गन, और इसके साथ में आपको एक्सटेंशन वेंट और एडजस्टेबल नोजल लगानी पड़ती है। और यहाँ पे आपको इसका फोम कैन भी लगाना पड़ता है अगर आप शैम्पू वगैरह डालकर अपनी बाइक को धोना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कैसे आपको कनेक्ट करना है, बड़े ही आसानी से आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ एक्सटेंशन वेंट जो दिया गया है वो और जो फोम कैन है ये दोनों पीछे से एक जैसे ही दिखाई देते हैं। तो यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है। इसके लिए आपको सिंपली इसके अंदर इसको डालना है और थोड़ा सा प्रेस करके घुमा देना है, क्योंकि इसके अंदर स्प्रिंग है जो कि इसे यहाँ पे टाइट करके रखेगा। तो देखिए आप कैसे इसे बड़े ही आराम से इसे कनेक्ट कर सकते हैं। और इसे निकालने के लिए फिर से आपको वैसे ही प्रेस करना है और घुमा देना है, तो बड़े ही आराम से ऐसे ये निकल जाएगा। यहाँ पे एक्सटेंशन वेंट के आगे आपको इसे सिंपली ऐसे डालना है बिना प्रेस किए। और यहाँ पे इसके ऊपर दो निशान दिए गए हैं, इसको मिलाकर आपको डालना पड़ेगा तभी ये इसके अंदर कनेक्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे आपको दो निशान शायद दिखाई दे रहे हैं कि पता नहीं, लेकिन मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दो निशान हैं, इन दोनों को ही साथ में रखना है और निकालते समय प्रेस करके ऐसे निकालना है और लगाते समय सिर्फ आपको निशान दिखाई दे रहे हैं, ऐसे इन निशान को देखकर ही कनेक्ट करना है, नहीं तो आपकी जो ये नोजल है वो कनेक्ट नहीं होगी। और इसे आगे ऐसे घुमाकर आप इसके प्रेशर को चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए अब हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। और सबसे पहले हम इसके साथ में धोने वाले हैं हमारी बाइक को, और उसके बाद में हम आपको पैनल को धो के दिखाएंगे। तो यहाँ पर बाइक को धोते समय आपको इसका जो प्रेशर है वो पॉइंटेड नहीं करना है, उसे फैला कर रखना है, क्योंकि ज़्यादा पॉइंटेड करने से इसका जो प्रेशर है वो हाई रहता है और आपकी बाइक को नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि जो इसका प्रेशर है वो काफ़ी हाई है। तो इसी बात का आपको विशेष ध्यान रखना है।
और सोलर पैनल को धोते समय आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपको सोलर पैनल को या तो शाम के समय में जब सूरज ढल जाए उस समय, या सुबह के समय में धोना है, क्योंकि आपको पता है कि सोलर पैनल जो है वो धूप होने के कारण गर्म हो जाते हैं और अगर आप इसे दोपहर के समय या जब ज़्यादा टेम्परेचर होता है उस समय धोएंगे तो इसके अंदर क्रैक भी आ सकते हैं। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ सोलर पैनल को सुबह या शाम के समय में ही धोएं। और सर्दियों में आप वैसे तो किसी टाइम भी धो सकते हैं क्योंकि इतने ज़्यादा धूप निकलती नहीं है और सोलर पैनल जो गर्म होते नहीं हैं। लेकिन गर्मियों के समय आपको विशेष ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ इसे शाम के समय में या सुबह ही धोएं। और यहाँ पे पहले मुझे सोलर पैनल को धोते समय काफ़ी समय लग जाता था क्योंकि इसके अंदर जो पक्षियों की बीट वगैरह है वो इतनी आसानी से साफ़ नहीं होती है, लेकिन इस pressure washer की मदद से वो सिर्फ एक मिनट के अंदर ही साफ़ हो गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मेरे पास जो सोलर पैनल है वो आपने देखे होंगे कि अलग-अलग दो सेट है। तो यहाँ पे मैं ये पहला सेट धो रहा हूँ और इसी की वीडियो बना रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं बड़ी ही आसानी से एक व्यक्ति भी इसको यूज कर सकता है। तो ये जो प्रोडक्ट है वो बहुत ही बढ़िया है और मेरे लिए बिल्कुल बेस्ट साबित होगा क्योंकि इससे मेरा जो टाइम है वो काफ़ी बचेगा। चाहे मैं बाइक धो रहा हूँ या फिर सोलर पैनल धो रहा हूँ, मुझे टाइम की ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, इसीलिए मैंने इसको परचेज़ किया है। और आप भी अपने टाइम और पैसे दोनों को बचाने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं और ये एक व्यक्ति भी बड़े आराम से चला सकता है, तो इसमें आपको इतनी टेंशन लेने वाली भी बात नहीं है कि इसे आप उपयोग कैसे करेंगे। और प्राइस की बात करें तो ये आपको अमेज़ोन के ऊपर मिलेगा। हालांकि इसके बॉक्स के ऊपर जो एमआरपी लिखा हुआ है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो आपको अमेज़ोन के ऊपर मिलेगा, जिसका लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। वहाँ से आप अमेज़ोन के ऊपर जाकर इसे चेक कर सकते हैं और इसकी ज़्यादा डिटेल देख सकते हैं और इसे वहीं से परचेज भी कर सकते हैं। तो अगर अभी भी इसके बारे में आपका कोई सवाल है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इस प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।